Dosto swagat hai aapka AutoRevzz Hindi पे। I hope you guys are doing well. So guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Used Car खरीदने से पहले, second Hand Car खरीदने से पहले क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको चेक करनी चाहिए, गाड़ी का एक्सटीरियर कैसे चेक करते हैं, इंटीरियर कैसे चेक करते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो कि आपको चेक करनी चाहिए, कौन सी चीज़ें हैं जो आपको मिस नहीं करनी चाहिए, कौन सी चीज़ें जो काफ़ी लोग मिस कर जाते हैं चेक करना। By the end of the video मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जो कि आपको चेक कर लेने चाहिए। काफ़ी लोग जो है वो कंडीशन तो चेक करते हैं लेकिन डॉक्यूमेंट्स ठीक से चेक नहीं कर पाते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स में क्या-क्या चीज़ें हैं जो कि आपको चेक करनी चाहिए उसके बारे में भी हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। और हमारा जो इंग्लिश चैनल है उस पर मैंने एक वीडियो बनाया था about the used Honda Civic. जो एट जनरेशन की होंडा सिविक है वो काफ़ी ज़्यादा हॉट सेलिंग प्रोडक्ट है इस वक्त Used Car मार्केट में, काफ़ी ज़्यादा लोग उसको पसंद करते हैं लेना। सो, उस वीडियो मैंने उस पर वीडियो बनाया था जो कि इंग्लिश चैनल पे है। वो सेम वीडियो जो है आपको एक डिटेल्ड रिव्यू आएगा about the eight generation Honda Civic, इस चैनल पे भी आएगा। जैसे ही लॉकडाउन थोड़ा ख़त्म होगा उसके बाद आ, मैं कोशिश करूँगा इस चैनल पे भी आपको जो है Honda Civic eight generation Honda Civic का एक डिटेल रिव्यू देने के बारे में। तब तक के लिए जो है आप इंग्लिश चैनल पे वो वीडियो चेकआउट कर सकते हो। उसमें मैंने वो हमारे चैनल का सबसे पहला वीडियो था और ऑलरेडी उस पर जो है twenty five thousand views approximately cross हो चुके हैं। So thank you very much for that as well. उसमें मैंने क्लियरली बताया आपको कि वो कार आपको लेनी चाहिए या नहीं, किन लोगों को ये कार लेनी चाहिए। और वो वीडियो देखने के बाद काफ़ी लोगों ने मुझे जो है Instagram पे मैसेज किया था कि कैसे गाड़ी को चेक करना पड़ता है। तो इसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इसमें आपको सारी डिटेल्स पता चल जाएंगी कि एक्सटीरियर कैसे चेक करते हैं, इंटीरियर कैसे चेक करते हैं, कौन सी चीज़ें आपको चेक करनी चाहिए और डॉक्यूमेंट्स भी क्या-क्या चीज़ें आपको चेक करनी चाहिए। So without wasting any more time let's quickly get started. और हमारे चैनल पे आपको रिव्यूज़ और वॉकअराउंड्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे। तो कौन सी नेक्स्ट कार आपको देखनी है ऑन the channel वो आप मुझे बता सकते हो, और कौन से नेक्स्ट टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हो वो भी आप प्लीज़ मुझे बताइए, मैं डेफिनेटली कोशिश करूँगा उस पर वीडियो बनाने के लिए। So without wasting any more time let's quickly get started. So guys, used car खरीदने से पहले सबसे पहली चीज़ जो आपको चेक करनी पड़ती है वो है exterior of the car. Exterior में जो है आपको इजीली पता चल जाएगा डेंट और स्क्रैच के बारे में, और पेंट के बारे में भी आपको पता चल जाएगा। पेंट काफ़ी इजीली आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो अलग अलग पैनल्स पे आपको जो है पेंट डिफरेंस मिल जाएगा। यहाँ पे जो है किसी भी तरह का रिपेंट नहीं हुआ है तो यहाँ पे आपको डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिलेगा। पेंट कैसे चेक करते हैं, काफ़ी ईजी है पेंट चेक करना। आप जो है सनलाइट में गाड़ी को खड़ी कीजिए और एक एंगल पे जब आप देखेंगे तो ईजिली आप जो है डिफरेंस बता पाएंगे। दोनों ही डोर्स के जो इसमें कलर्स में डिफरेंस आपको देखने के लिए मिल जाएगा। काफ़ी सारे लोग जो है वो जो है रिपेंट करवा लेते हैं गाड़ी को। छोटे स्क्रैच और डेंट के वजह से भी रिपेंट हो जाती है कभी-कभी गाड़ी। सो वो आप चीज़ें चेक कर सकते हो और इस हिसाब से आप जो है डिप्रिशिएट कर पाएंगे। Used Car में जो आपको प्राइस बताई जा रही है वहाँ पे आप जो है उसको डिप्रिशिएट कर पाएंगे। अगर स्क्रैच और डेंट है तो आप उनको बोल सकते हो कि उसको रिपेंट और करके दे, या फिर आप जो है उसमें जो है पैसे उस हिसाब से कम कर सकते हो। सबसे पहली चीज़ जो है वो है पेंट। सेकंड चीज़ जो है वो है आपके टायर्स। अभी आगे टायर्स अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो है जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा इसमें लाइफ बची हुई है इस पर्टिकुलर टायर में। यहाँ पे आपको थ्रेड्स नज़र आ रहे हैं।
एट द सेम टाइम अगर आप पीछे या फिर साइड का एक कोई टायर देखेंगे तो यहाँ पे इस टायर में जो है आपको थ्रेड्स कम देखने के लिए मिलेंगे, कुछ इस तरह के। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी घिस चुका है टायर, यहाँ पे बहुत ज़्यादा लाइफ बची नहीं है उस टायर में, और बाकी तीनों टायर्स में जो है आपको काफ़ी अच्छी लाइफ यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी। सो, अगर आपके टायर्स जो है यूज़ करके वो भी कम्प्लीटली गए हुआ है तो वो भी एक चीज़ है जहाँ पे आप डिप्रिशिएट कर पाएंगे, आपको जो है प्राइस कम करनी चाहिए। वहाँ पे भी आप जो है जितने भी कॉस्टिंग है टायर्स की, वो जो वैल्यू बता रहा है आपको उसमें आपको कम कर लेना चाहिए, या फिर उनको कहना चाहिए तो क्या आप रिप्लेस करके दे दे टायर। तो ये दो चीज़ें आप कर सकते हो। थर्ड जो चीज़ है वो काफ़ी लोग करना भूल जाता है, वो है आपके जो गाड़ी का रूफ़ है वो चेक करना। यहाँ पे रूफ़ पे जो है आप चेक कर सकते हो कि डेंट या स्क्रैच नहीं होना चाहिए। तो ये तीसरी चीज़ है, काफ़ी लोग ये करना भूल जाता है, ये आपको करना चाहिए। डेंट या स्क्रैच जो है आपके रूफ़ पे नहीं होना चाहिए। उसके बाद जो फोर्थ चीज़ है वो है आपकी विंडशील्ड। काफ़ी बार छोटे पत्थर के कारण भी आपको जो है यहाँ पे डेंट या स्क्रैच छोटा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सो, वो भी एक चीज़ है जो आपको चेक करनी चाहिए। ये है फोर्थ चीज़, आपको ग्लास चेक करना है। आपको जो है आपकी जो विंडशील्ड है आगे पीछे की सभी जगह से आपको जो है ये सारी चीज़ें जो है वो चेक कर लेनी चाहिए। अब गाड़ी के अंदर चलता है, आई थिंक बाहर से ये सारी चीज़ें आपको चेक करनी है, अंदर से जो है और बाहर से आपको लाइट्स भी चेक कर लेनी चाहिए कि लाइट्स जो है, ये फिफ्थ पॉइंट है कि आपको जो लाइट्स है प्रॉपरली वर्किंग होनी चाहिए, हाई बीम लो बीम, आपके जो इंडिकेटर्स है, फिर आपके जो यहाँ पे फॉग लैम्प है, ये सारी चीज़ें जो है ये वर्किंग कंडीशन में होनी चाहिए। तो ये भी एक चीज़ है जो आपको चेक कर लेनी चाहिए। टेल लैम्प्स भी आपको चेक करने चाहिए कि पीछे इंडिकेटर्स चल रहे हैं या नहीं, और आपके जो टेल लैम्प्स है वो भी चलने चाहिए ठीक से, उसमें जो है बल्ब काम करना चाहिए। तो ये चीज़ भी आपको चेक करनी चाहिए। ये हो गया फिफ्थ पॉइंट। सिक्स्थ पॉइंट जो है वो है डोर्स। आपके डोर्स जो है इजीली ओपन और जो है क्लोज हो जाने चाहिए। लॉक अनलॉक, अगर सेंट्रल लॉकिंग है गाड़ी में तो सेंट्रल लॉकिंग भी अच्छे से काम करता हुआ होना चाहिए। आपको चाबी पे जो बटन्स मिलते हैं सेंट्रल लॉकिंग के वो प्रॉपरली काम करते होने चाहिए। लॉक और अनलॉक अगर बात करें तो लॉक और अनलॉक प्रॉपरली गाड़ी होनी चाहिए। तो ये एक चीज़ आपको चेक करनी है। उसके बाद गाड़ी के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो, अभी अगर सीट्स जो है सीट्स पे कोई कवर नहीं है तो आपको डेफिनेटली थोड़ी बहुत गंदी सीट्स देखने के लिए मिल जाएंगी Used Car में, ये एक चीज़ है। और उसके बाद आपको जो चीज़ें चेक करनी है वो है इंजन ऑफ द कार. जैसे ही आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे इंजन को आप काफ़ी इजीली चेक कर सकते हो by the sound of the engine. Engine में बहुत ज़्यादा जो है नॉइस नहीं होना चाहिए, अनयूजुअल नॉइज़ नहीं होना चाहिए, वो एक चीज़ है जो आप चेक कर सकते हो। और सेकंड चीज़ जो है वो है आपका इंजन ऑयल। इंजन ऑयल कैसे चेक करता है, आपको डिपस्टिक देखने के लिए मिल जाएगी। डिपस्टिक जो है आपको निकालनी है और उस पर जो है मिनिमम मैक्सिमम मिनिमम का मार्क आपको देखने के लिए मिल जाएगा। मैं ट्राई करूंगा यहाँ पे उसका क्लिप ऐड करने के लिए। मैक्सिमम मिनिमम मार्क आपको देखने के लिए मिल जाएगा डिपस्टिक पे। पहले तो आपको निकाल के उसको पोंछना है, पोंछने के बाद फिर एक बार डिप करना है, फिर डिप करने के बाद आप जब निकालेंगे तो आपको जो है इंजन ऑयल का कलर भी पता चल जाएगा और उसका लेवल भी पता चल जाएगा। कलर जो है वो कम्प्लीटली ब्लैक नहीं होना चाहिए, ये एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो इंजन की हेल्थ जो है आप उस तरह से चेक कर सकते हो। अनयूजुअल नॉइज़ नहीं होना चाहिए और जो है आपका इंजन ऑयल जो है वो ठीक होना चाहिए। उसके बाद जो है आपको क्या चेक करना है वो है आपका एसी। ये सेवेंथ पॉइंट हो गया मेरे हिसाब से। आपका जो एसी है वो प्रॉपरली काम करता हुआ होना चाहिए। ये हो गया आपका सेवेंथ पॉइंट। एट्थ पॉइंट आपका हो गया पावर विंडोज़। पावर विंडोज़ जो है आपके ठीक से काम करते हुए होने चाहिए। पावर विंडोज़ आगे के पीछे के दोनों के दोनों ही साइड्स के ठीक से स्मूथली ऊपर और नीचे आपकी जो कांच है वो जानी चाहिए। स्मूथली अगर नहीं जा रही है इसका मतलब है कि मैकेनिज्म में कोई तो भी प्रॉब्लम है या फिर कई बार एक्सीडेंटल कार्स में भी ये दिक्कत देखने के लिए मिलती है। सो ये एक चीज़ है वो भी आपको चेक करनी चाहिए। उसके बाद जब आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो गाड़ी स्टार्ट करने में यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे अभी इमरजेंसी लाइट जो है काफ़ी सारी देखने के लिए मिल जाएगी आपको। जैसे ही आप गाड़ी ऑन करेंगे उसके बाद यहाँ पे कोई भी तरह की लाइट आपको नहीं देखने के लिए मिलनी चाहिए। अगर इसमें से कोई भी लाइट देखने के लिए मिल रही है इसका मतलब है कोई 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 तो भी प्रॉब्लम है। फॉर एग्जांपल ये जो है ये आपकी कूलेंट की लाइट है, ये जो है आपकी बैटरी और इंजन ऑयल की लाइट है। इसके ऊपर मैं पर्टिकुलर एक सेपरेट वीडियो ट्राई करूँगा बनाने के लिए, लेकिन अभी के लिए आपको इतना समझना है जब आप गाड़ी स्टार्ट कर लेंगे, गाड़ी चलाना स्टार्ट करता है तब यहाँ पर कोई भी लाइट नहीं आनी चाहिए। आपकी हैंड ब्रेक की लाइट वो आपको देखने के लिए मिल जाएगी। सो ये चीज़ें हैं, ये भी एक पॉइंट है जो आपको याद रखना है। इसमें से अगर कोई भी पॉइंट, कोई भी लाइट आ रही है, अगर आप बड़ी कार देखने जाएंगे तो यहाँ पे एबीएस की लाइट भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी और स्टीयरिंग की लाइट भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। वो सारी लाइट्स जो है जब आप गाड़ी चलाते हो तब उसमें आनी नहीं चाहिए। तो ये भी एक पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना चाहिए। गाड़ी जब आप स्टार्ट कर लेंगे उसके बाद आपको जो है वो क्लच चेक करना है। क्लच जो है आपका एकदम स्मूथली अंदर जाना चाहिए और बाहर आना चाहिए। ये जो है क्लच काफ़ी लाइटर साइड पे होना चाहिए। मोस्टली पेट्रोल गाड़ी जो होती है उनका क्लच बहुत ही ज़्यादा लाइट होता है। एट द सेम टाइम अगर डीजल कार अगर आप देखेंगे तो डीजल कार में थोड़ा सा जो है आपको क्लच हैवी मिलेगा, लेकिन at the same time clutch जब आप प्रेस करते हो तो आपका जो गियर स्टिक है, गियर्स है, वो एकदम स्मूथली जो है शिफ्ट हो जाना चाहिए। बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं लगना चाहिए आपको गियर शिफ्ट करने में। सो ये भी एक चीज़ है। तो ये क्लच हो गया आपका, गियर हो गया। गियर स्टिक जो है वो इजीली चलाते वक्त आपको ये सब चेक करना है। मैं चला नहीं रहा हूँ इस वक्त, इस वक्त से आपको बता रहा हूँ कि जो क्लच है वो स्मूथली अंदर बाहर होना चाहिए और कम्प्लीटली एंगेज और डिसएंगेज होना चाहिए। और आपका जो गियर है वो गियर भी एकदम स्मूथली आपको जो है शिफ्ट होने चाहिए। तो ये भी एक पॉइंट है जो आपको चेक करना है। उसके बाद जो पॉइंट आता है वो है म्यूज़िक सिस्टम। म्यूज़िक सिस्टम में मोस्टली जो है प्रॉब्लम नहीं आता है। अगर जो फैक्ट्री फिटेड म्यूज़िक सिस्टम अगर आप देखने जाएंगे तो उसमें किसी भी तरह का आपको दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलेगा। एट द सेम टाइम जैसे कि ये एक आफ्टर मार्केट फिटमेंट है तो इसकी जो क्वालिटी है बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। इनफैक्ट काफ़ी बकवास क्वालिटी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो डिपेंड करता है किस तरह का म्यूज़िक सिस्टम लगा हुआ है। फैक्ट्री फिटेड जो म्यूज़िक सिस्टम्स आते हैं उनकी क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन होती है और उसमें जो प्रॉब्लम आने का चांसेस काफ़ी आ, मतलब काफ़ी ज़्यादा कम होता है। At the same time after market fitment अगर किया गया है तो उसमें थोड़े से प्रॉब्लम्स आने के चांसेस ज़्यादा होता है, तो वो भी आपको चेक कर लेना है। उसके बाद आपको जो चेक करना है वो है एसी। ये सारे पॉइंट्स जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आप नोट डाउन भी कर सकते हो, जिससे कि अगर आप Used Car चेक करने जाएंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी चेक करते वक्त। तो एसी जो है, एसी भी आपको चेक करना है। गाड़ी स्टार्ट करने के बाद गाड़ी जो है आपकी जो कूलिंग जो है वो प्रॉपर एकदम होनी चाहिए, तो वो भी एक चीज़ है जो कि आपको चेक कर लेनी चाहिए। उसके बाद आपको हॉर्न चेक करना है कि हॉर्न काम कर रहा है या नहीं, आपका वाइपर आपको चेक करना है, लाइट्स आपको चेक कर लेनी है कि ये सारी चीज़ें आपको काम कर रही है या नहीं। आ, उसके बाद जो है सीएनजी कार है, ये जैसे कि ये एक सीएनजी कार है। अब ये जो है ये फैक्ट्री फिटेड सीएनजी कार है, तो इसमें आ, बहुत ही बेहतरीन सिस्टम लगा हुआ है। आप जैसे ये प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिकली सीएनजी टू पेट्रोल चली जाती है और पेट्रोल टू सीएनजी आप कर सकते हो। But at the same time अगर आप एक आफ्टर मार्केट फिटमेंट जो सीएनजी किट फिटमेंट होता है वो अगर गाड़ी देखेंगे तो उसमें कई बार होता है कि सर्विस ना होने के कारण इतना ज़्यादा स्मूथली जो है पेट्रोल टू सीएनजी नहीं जा पाता है, तो वो भी एक चीज़ है जो कि आपको चेक कर लेनी चाहिए। और जैसे कि मैंने आपको बताया जो डोर्स है आपके वो ईजिली ओपन और क्लोज होने चाहिए, किसी भी तरह का आपको लैग या फिर ऐसा लगना नहीं चाहिए while opening and closing the doors. So guys I think I have spoken a lot about the points. मैंने ऑलमोस्ट सारी चीज़ें के बारे में डिस्कस कर लिया है। आई uh, थिंक अभी डॉक्यूमेंट्स क्या क्या आपको चेक करने चाहिए वो भी मैं एक बार बता देता हूँ आपको कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स है गाड़ी में, uh, वो आपको चेक कर लेना चाहिए। और जो सीट का मूवमेंट है वो भी आप चेक कर सकते हो। अगर आप एक uh, महंगी कार ले रहे हो तो उसमें जो है इलेक्ट्रिकल सीट्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, जो कि यहाँ पे आपको बटन दिया होता है, तो वो भी आपको चेक कर लेना चाहिए। उसके बाद जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है आपका चेसिस नंबर, शैसी नंबर जिसको बोलते हैं, चेसिस नंबर जो बोलते हैं, वो आपको मोस्टली जो है यहाँ पे ड्राइवर साइड के नीचे यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और आपको जो है कई कार्स में जो है बोनेट में आगे देखने के लिए मिल जाएगा। और ये सेम जो आपको चेसिस नंबर है आपको टैक्स इनवॉइस पे देखने के लिए मिल जाएगा, आपके आरसी पे भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको चेक करना है। जो आपकी गाड़ी पे चेसिस नंबर यहाँ पे होता है वही सेम चेसिस नंबर जो है आपके आरसी पे और आपके जो सारे डॉक्यूमेंट्स है कार के उस पे भी सेम चेसिस नंबर होना चाहिए। और इंजन नंबर जो है, इंजन नंबर काफ़ी इजीली दिखता नहीं है आपको, इंजन बे में शायद कहीं पे दिख जाए, लेकिन ये जो है थोड़ा सा फाइंड आउट करना डिफ़िकल्ट है, तो वो आपको जो है देखना पड़ेगा। अगर आप ढूंढ पाते हो तो वेल एंड गुड, लेकिन जो है आपका चेसिस नंबर जो है वो काफ़ी इजीली आपको देखने के लिए मिल जाएगा। या तो आपके बोनेट में आगे फ्रेम के पास होता है, या फिर यहाँ पे आपको जो है दरवाजे के यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो यही सारी चीज़ें हैं। उसके बाद जो है आप पैनल्स भी चेक कर सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो थोड़ा गैप है, इसका मतलब है कि ये निकाला हुआ था पहले, जिसके कारण यहाँ पे आपको गैप देखने के लिए मिल रहा है। और अगर आप लोकल सर्विस स्टेशन पे अगर आप सर्विस कराएंगे तो हो सकता है कि इस तरह के गैप छूट जाए। तो ये भी आपको चीज़ चेक करनी चाहिए कि यहाँ पे इस तरह के कोई गैप्स नहीं होने चाहिए। इसके इस तरह के गैप्स आपको बताएंगे कि यहाँ पे इसके अंदर जो है कुछ काम हुआ है, यानी कि मतलब इसके विंडो का कुछ काम हुआ है। तो ये सारी चीज़ें आपको ईजिली पता चल जाएगी। सो ये सारे टिप्स है जो मैं आपको दे रहा हूँ, जो कि आपको चेक कर लेने चाहिए कार के अंदर। I think मैंने सारी चीज़ों के बारे में बात किया है। अभी डॉक्यूमेंट्स क्या क्या आपको चेक करना चाहिए वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। और गाइस कुछ और चीज़ें जो कि आपको चेक करनी चाहिए बिफोर बाइंग अ Used Car, जैसे कि वो बैटरी ऑल्टरनेटर है उसको आपको चेक करना है। बैटरी ऑल्टरनेटर कैसे चेक करते हैं, गाड़ी को आपको जो है स्टार्ट करके देखना है, तीन चार बार आपको गाड़ी को स्टार्ट करना है और सिंगल क्रैंक में जो है आपकी गाड़ी जो है वो स्टार्ट हो जानी चाहिए। अगर सिंगल क्रैंक में स्टार्ट नहीं हो रही है इसका मतलब है इग्निशन सिस्टम यानी कि आपकी स्टार्टिंग सिस्टम के साथ किसी तरह की दिक्कत है या फिर बैटरी आपकी डाउन हो सकती है। और जो है बैटरी टर्मिनल्स भी आपको चेक करना है, बैटरी टर्मिनल्स जो है वो जो है टाइट होने चाहिए और उसमें जो है रस्टिंग अगर है तो आप एंटी रस्ट कोटिंग उस पर करा सकते हो। उसके बाद जो आपको चेक करना है वो है आपका स्टीयरिंग सिस्टम। जब आप गाड़ी चलाएंगे तो एक तरफ पुल नहीं होनी चाहिए गाड़ी, जब आप स्टीयरिंग को छोड़ते हो तो एक तरफ पुल नहीं होनी चाहिए बहुत ज़्यादा। अगर ये कंडीशन है तो आपके व्हील अलाइनमेंट का कोई दिक्कत हो सकती है। एट द सेम टाइम जो आपका स्टीयरिंग है उसमें अगर कोई दिक्कत है तो आपको साउंड सुनाई देगी स्टीयरिंग सिस्टम से। और एक अच्छी चीज़ ये है कि जो अगर आप नई गाड़ी लेने जा रहे हो तो उसमें स्टीयरिंग का यहाँ पे आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में सिंबल देखने के लिए आ, मिल जाएगा। अगर चलती गाड़ी में स्टीयरिंग का साइन आ रहा है इसका मतलब है कि आपके स्टीयरिंग सिस्टम के साथ किसी तरह की दिक्कत है, तो उस तरह से भी आप जो है अपने स्टीयरिंग सिस्टम को चेकआउट कर सकते हो आ, कि उसमें दिक्कत है या नहीं है। उसके बाद काफ़ी लोग भूल जाते हैं चेक करना, वो है आपका सनरूफ। अगर फैक्ट्री फिटेड मैन्युफैक्चरर की तरफ से सनरूफ है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है, लेकिन आफ्टर मार्केट सनरूफ अगर बिठाया गया है तो उसमें हो सकता है कि ऑपरेशन जो है वो स्मूथ ना हो, तो आपको सनरूफ भी चेक करना है। उसके बाद जो फोर्थ पॉइंट है वो है आपका बूट और आपका जो है आगे का बोनेट। बूट में जो है हाइड्रोलिक मैकेनिज्म होता है काफ़ी हैचबैक्स में, तो वो स्मूथली ओपन और क्लोज आपका बूट होना चाहिए जो आपकी डिक्की होती है। और जो आपका बोनेट है उसमें भी एस अगर देखेंगे तो वहाँ पे हाइड्रोलिक आपको सिस्टम मिलता है, तो वो भी ओपन और क्लोज इजी हो, इजीली होना चाहिए। और अगर सिडान्स है तो उसमें जो हिंजेस है वो लूज़ नहीं होने चाहिए आपके डिक्की में। सो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपको चेक करनी है। उसके बाद जो है आपको फिफ्थ पॉइंट ये है कि आपको जो आ, गाड़ी का नंबर है उससे भी आपको काफ़ी सारी डिटेल्स मिल जाएगी। अगर आप ऑनलाइन गूगल पे वाहन सर्च करेंगे V A H A N, तो आपको एक वेबसाइट मिलेगी जहाँ पे आप गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के भी जो है डिटेल्स आपको पता चल जाएगी, like the number of owners और कार के डिटेल्स भी आपको वहाँ पे सब कुछ मिल जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी है before buying a used car. और गाइस जब आप बोनेट ओपन करेंगे तो बोनेट के अंदर जो है आपको इंजन ऑयल चेक करना है। इंजन ऑयल कैसे चेक करते हैं मैंने आपको बताया है। कूलेंट भी उसी तरह से आपको चेक करना है, मैक्सिमम मिनिमम मार्किंग आपको देखने के लिए मिल जाएगा। मैं ट्राई करूंगा यहाँ पे एक क्लिप ऐड करने के लिए। उसके बाद आपको जो है ब्रेक फ्लूइड भी चेक करना है। ब्रेक फ्लूइड भी आप सिमिलरली चेक कर सकते हो, आपका जो मैक्सिमम मिनिमम लेवल के बीच में आपका ब्रेक फ्लूइड होना चाहिए।
और गाइस टायर्स के साथ आपको जो है स्पेयर व्हील भी चेक कर लेना चाहिए। स्पेयर व्हील काफ़ी लोग जो है भूल जाते हैं चेक करना। स्पेयर व्हील की कंडीशन कैसी है, वो कम्प्लीटली यूज हो चुका है या नहीं, या फिर अच्छे कंडीशन में है, वो भी आपको चेक करना चाहिए। काफ़ी लोग ये चीज़ भूल जाते हैं चेक करना, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको चेक करना चाहिए। और गाइस और एक चीज़ जो आपको चेक करनी है वो है नंबर ऑफ ओनर्स। अगर ज़्यादा नंबर ऑफ ओनर्स है, अगर तीन से ज़्यादा नंबर ऑफ ओनर्स है तो मेरे हिसाब से आपको जो है अवॉइड करना चाहिए उस कार को लेना। अगर एक या दो ओनर है तो आप कंसिडर कर सकते हो depending on the condition and price of the car. उस पर जो है उस पर भी रीसेल वैल्यू काफ़ी ज़्यादा गिर जाती है। अगर नंबर ऑफ ओनर्स बढ़ते हैं तो रीसेल वैल्यू जो है वो घटती है, तो वो भी आपको ध्यान में रखना है। कितने किलोमीटर्स कार चली है उस पर भी आपको ध्यान देना है। जो बड़ी कार्स होती है वो easily five to six lakh kilometre easily चल जाती है, जबकि छोटी कार्स जो है वो three to four lakh kilometres आराम से आप चला सकते हो, डिपेंडिंग कि किस तरह से मेंटेन की हुई है कार। तो मेरे हिसाब से अगर आपको पचास हज़ार किलोमीटर से अंदर वाली कार मिल जाती है तो वेल एंड गुड है। उसके ऊपर वाली अगर कार मिलती है तो जैसे कि मैंने आपको बताया आप इंजन चेकआउट कर सकते हो और बाकी सी चीज़ें जो मैंने आपको बताई है वो भी आपको चेक करनी चाहिए। और जो है मेंटेनेंस रिकॉर्ड जो है, अगर आप ऑथराइज सर्विस सेंटर में अब अगर आप पूछेंगे तो आपको मेंटेनेंस रिकॉर्ड भी आप निकलवा सकते हो, वो भी एक अच्छा तरीका होता है जिससे कि आप चेक कर सकते हो कि गाड़ी वेल कंडीशन में है या नहीं, तो वो भी एक इजी तरीका है। लेकिन अगर लोकल मैकेनिक के यहाँ पे सर्विस हुई है कार तो डेफिनेटली आपको रिकॉर्ड्स नहीं मिल पाएंगे। ऑथराइज सर्विस सेंटर में आप पूछ सकते हो कि इस पर्टिकुलर कार का जो है लास्ट सर्विसिंग कब हुई थी, तो उस हिसाब से भी जो है आपको कार के बारे में काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिल जाएगी। सो गाइज अभी जो है एक्सटीरियर में मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें दिखा दी है, इंटीरियर में भी दिखा दी है मैंने। तीन चीज़ें जो है मैं आपको बताना भूल गया, जैसे सस्पेंशन कैसे चेक करना है। सस्पेंशन काफ़ी इजीली आप चेक कर सकते हो। सस्पेंशन से अनयूजुअल अगर, अगर आपको नॉइज़ आ रही है तो आपको पता चल जाएगा कि सस्पेंशन का कुछ काम है, दिक्कत है, तो वो उस हिसाब से आप जो है सस्पेंशन का जितना भी खर्चा आता है वो डिप्रिशिएट कर पाएंगे। सस्पेंशन जो राइड क्वालिटी होती है, काफ़ी कार्स की जो राइड क्वालिटी है काफ़ी आपको सॉफ्ट मिलेगी, एट द सेम टाइम काफ़ी कार्स में जो आपको स्टिफ राइड क्वालिटी मिलेगी, बहुत ज़्यादा कंफर्ट नहीं देखने के लिए नहीं मिलेगा। स्पेशली एसयूवीज़ में जो है काफ़ी कुछ एसयूवीज़ आपको देखने के लिए मिल जाएगी, मिनी एसयूवीज़ देखने के लिए मिल जाएगी, उसमें जो है राइड क्वालिटी आपको थोड़ी स्टिफ देखने के लिए मिलेगी। फॉर एग्जांपल फोर्ड इकोस्पोर्ट या फिर किया सेल्टॉस भी अगर आप देखेंगे तो इसकी जो राइड क्वालिटी है थोड़ी स्टिफ देखने के मिलती है। राइड क्वालिटी स्टिफ होने से या फिर सॉफ्ट होने से बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन सस्पेंशन में अगर कोई दिक्कत है वो आपको ईजिली पता चल जाएगी बाय द राइड क्वालिटी। जैसे आप कार चलाएंगे तो अनयूजुअल नॉइज़ आप पता कर सकते हो, या फिर अनयूजुअल मूवमेंट अगर कार में आपको पता चल रहा है तो उससे भी आपको पता चल जाएगा कि सस्पेंशन में किसी तरह की दिक्कत है। सबसे पहली बात ये। आ, उसके बाद जो है आपके ब्रेक्स आप कैसे चेक कर सकते हो। ब्रेक्स जो है आपको जब भी आप ब्रेक्स अप्लाई करेंगे तो अनयूजुअल नॉइस, अगेन नॉइस नहीं आनी चाहिए ब्रेक्स से, और जो आपको स्टॉपिंग डिस्टेंस है वो कम होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए इनफैक्ट। और जो आपका ब्रेक बाइट है वो भी बहुत ज़्यादा शार्प नहीं होना चाहिए। At the same time sharp हो तो प्रॉब्लम नहीं है, but at the same time अगर बहुत ही ज़्यादा अगर आपको स्पॉन्जी फील हो रहा है तो उसमें डेफिनेटली दिक्कत आ सकती है। एट द सेम टाइम बहुत ज़्यादा शार्प ब्रेक्स नहीं होने चाहिए।
और जो है ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है, छोटी कार्स अगर आप देखेंगे जैसे कि नैनो या ऑल्टो, उसमें पहले एबीएस नहीं मिलता है। पुरानी कार अगर आप लेने जाएंगे तो एबीएस नहीं देखने के लिए मिलेगा, तो ब्रेकिंग परफॉर्मेंस वैसे भी बहुत ज़्यादा खास नहीं होती है काफ़ी सारी गाड़ियों की। लेकिन अगर आप एक नई कार ले रहे हैं, तीन, दो तीन साल पुरानी कार ले रहे हैं, तो उसमें डेफिनेटली आपको जो है एबीएस देखने के लिए मिलेगा। स्पेशली अगर आप टॉप एंड वेरिएंट ले रहे हो तो उसमें आपको एबीएस देखने के लिए मिल जाता है। एबीएस वाली कार्स में जो है आपको थोड़ा ब्रेकिंग परफॉर्मेंस बेटर देखने के मिल जाएगा। तो वैसे भी आप जो है ब्रेक्स को चेक कर सकते हो। सस्पेंशन हो गया, ब्रेक्स हो गया। तीसरी जो चीज़ है वो है रस्टिंग। काफ़ी कार्स में जो है बहुत ज़्यादा रस्टिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा रस्टिंग देखने के लिए मिल रही है तो मेरे हिसाब से वो कार को अवॉइड करना चाहिए। अगर थोड़ी बहुत रस्टिंग है तो आप एंटी रस्ट कोटिंग उनको बोल सकते हो डीलर को करवा के देने के लिए, या फिर एंटी रस्ट कोटिंग के जितनी भी पैसे हैं वो आप डिप्रिशिएट कर सकते हो। और रस्टिंग किस कारण होती है? अगर आपकी कार जो है एक मॉइस्चर वाले इलाके में, काफ़ी एरियाज ऐसी होती है जहाँ पे हवा में जो है काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर होता है, तो जिसके कारण जो है रस्टिंग उन कार्स पे थोड़ी सी ज़्यादा होती है कंपेरेटिवली जो दूसरी जगह पे कार्स होती है वहाँ पे। तो वैसे भी आप जो है रस्टिंग चेकआउट कर सकते हो। तो ये तीन चीज़ें थी जो मैं आपको बताना रह गया था। अब बात करते हैं कि कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको चेक करनी चाहिए। सबसे पहला इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो है आपका आरसी। आरसी पे जो है सारी डिटेल्स आपको देखने के लिए मिल जाएगी। आपका जो है ओनर का नाम देखने के लिए मिल जाएगा, चेसिस नंबर, चेसिस नंबर जो है वो भी देखने के लिए मिल जाएगा, इंजन नंबर देखने के लिए मिल जाएगा। चेसिस नंबर कैसे चेक करते हैं? चेसिस नंबर जो है आपको ये ड्राइवर का जो आपका डोर है यहाँ पे आपको जो है इजीली देखने के लिए मिल जाएगा। इस तरफ से कुछ मैं आपको बता दूंगा, यहाँ पे जो है ड्राइवर डोर होता है आपका, वहाँ पे आपको नीचे के साइड पे यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और आपको जो इंजन बे में भी आपको देखने के लिए मिलता है आपका चेसिस नंबर। तो ये दो चीज़ें आप देख सकते हो। चेसिस नंबर आपको इजीली मिल जाएगा। इंजन नंबर की बात करें तो इंजन नंबर बहुत इजी नहीं है ढूंढना, काफ़ी बार आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इंजन नंबर मोस्टली आपको सामने लिखा हुआ नहीं देख पाएंगे आप। आ, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको चेक करनी है वो है आपका चेसिस नंबर। चेसिस नंबर आपको ड्राइवर डोर के नीचे यहाँ पे एम्बॉस्ड मिलेगा, या फिर जो है आपका जो बोनेट है उसमें भी आप जो है चेसिस नंबर को चेक कर पाएंगे। सबसे पहली बात ये। सेकेंड चीज़ जो है वो है हाइपोथिकेशन। आरसी जो होता है आपका उस पर हाइपोथिकेशन का मार्क होता है, उसके बाजू में लिखा होगा फाइनेंसिंग बैंक का नाम, जो भी बैंक। हाइपोथिकेशन क्या होता है, अगर गाड़ी जो है लोन पे है तो साइड पे जो है आपको बैंक का नाम देखने के लिए मिल जाएगा, यानी कि उस कार पे जो है लोन लिया गया था। अब अगर आरसी पे हाइपोथिकेशन का मार्क है, किसी बैंक का नाम है, तो सिंपली आपको क्या करना है, ओनर को बोलना है कि वो जो फाइनेंसिंग बैंक है वहाँ से आपको एक एनओसी लेना है कि इस कार का जो है कंप्लीट पेमेंट हो चुका है, इस पर किसी भी तरह का लोन बाकी नहीं है। काफ़ी बार जो है आरसी पे हाइपोथिकेशन मार्क रह जाता है, वो ओनर्स जो है अपडेट कराना रह जाता है तो वो भी आपको चेक करना है। अगर हाइपोथिकेशन मार्क है तो सिंपली आपको जो है एनओसी लेना है फ्रॉम द फाइनेंसिंग बैंक, तो वैसे भी आपको जो है आप इजीली जो अपने नाम पे उस कार को ट्रांसफ़र कर पाएंगे। अगर एनओसी नहीं मिलता है इसका मतलब आप जो है अपने नाम पे उस कार को ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। और काफ़ी सारी चीज़ों पे जो है आपका Used Car का प्राइस डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल लोकेशन, काफ़ी सारी लोकेशंस पे जो है कुछ कार्स के जो है डिमांड ज़्यादा होती है तो वहाँ पे आपको जो है प्राइस थोड़ी हाई देखने के लिए मिलेगी। एट द सेम टाइम काफ़ी जगह पे अगर डिमांड कम है तो वहाँ पे आपको जो है उस कार की प्राइस काफ़ी कम देखने के लिए मिल जाएगी। तो वो भी एक चीज़ है जिस पे कि आपकी जो है रीसेल वैल्यू बॉयल डाउन करती है। उसके बाद जो आपको चीज़ चेक करनी पड़ती है वो है इंश्योरेंस। इंश्योरेंस होना चाहिए। अगर इंश्योरेंस नहीं है तो इंश्योरेंस का खर्चा भी आपको जो है डिप्रिशिएट करना चाहिए फ्रॉम द अमाउंट. अगर आपको एक्स वाई जी अमाउंट बताया जा रहा है फॉर अ Used Car तो उसमें इंश्योरेंस अगर नहीं है तो इंश्योरेंस का जितना भी अमाउंट होता है वो आप डिडक्ट कर सकते हो या फिर उनको बोल सकते हो इंश्योरेंस निकाल के देने के लिए। उसके बाद आता है आपका पीयूसी। पीयूसी भी जो है कार के साथ डेफिनेटली होना चाहिए, तो ये भी एक चीज़ है आपको ध्यान में रखनी है। सो गाइज आई होप कि मैंने सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर की होंगी। स्टिल अगर आपके कुछ डाउट्स है तो डेफिनेटली आप मुझे पूछ सकते हो on Instagram as well as in the comment section below, and I will be more than happy to answer most of your doubts. I will see you guys in the next one. Until then, drive safe, ride safe, bye bye, and yeah take care, bye bye.